तो दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपको सारी जानकारी दूंगा cold pyro से रिलेटेड कि cold पायरोज़ में कितनी वैरायटियाँ आती हैं, सभी में क्या डिफरेंसेस हैं और cold pyro को लगाया कैसे जाता है, क्या प्लस माइनस होता है या क्या डिफरेंसेस होते हैं cold पायरोज़ में, ये सारी जानकारी मिलेगी आपको आज B three event YouTube channel पर। आपके बहुत सारे सवालों का जवाब आज मिलेगा एक ही वीडियो में। तो दोस्तों, कुछ इस तरीके से कार्टून्स आते हैं हमारे 120 पीस, 180 पीस का कार्टून ये है, 180 पीस का कार्टून जिसके अंदर सारे cold पायरोज होते हैं। 30 बॉक्स का ये एक कार्टून है जिसके अंदर आप देख सकते हैं इस तरीके से cold पायरोज होते हैं। ये एक वैरायटी के cold पायरोज हैं जिनके बॉक्स के कलर मल्टी हैं, यानी कि मल्टी कलर बॉक्स हैं, पायरोज एक ही वैरायटी के हैं इसके अंदर। तो आप जैसा कि देख रहे हैं ग्रीन, पर्पल, रेड, येलो, सारे ब्लू कलर, ये सारे कलर एक ही वैरायटी के cold पायरोज के हैं। तो अभी मैं आपको इसकी खासियत बताने जा रहा हूँ कि ये cold pyro इम्पोर्टेड है, मेड इन चाइना है, ओरिजिनल है, बट इसमें क्वालिटी क्या है और इसके साथ और भी जो प्रोडक्ट्स आते हैं उसमें और इसमें क्या डिफरेंसेस होते हैं। तो गाइस वीडियो को पूरा देखिएगा, कोई भी प्रोडक्ट की जानकारी आपसे मिसमैच ना हो जाए। साथ ही साथ हमारा आर्ट चैनल भी मैंने आपको दिखा दिया है, ये एवरेडी मशीन बैटरी, और ये है हमारा तीन मीटर पैंतीस सेकेंड का original made in China pyro. ये डबल बॉक्स pyro है, जैसा कि आपने देखा पहला बॉक्स था ब्लू कलर का और जो अंदर का बॉक्स है ये वाइट कलर का है। ये दोनों साइड आपको वाइट देखने मिलेगा और ये दूसरा, ये ब्लू कलर का दूसरा है, लेकिन ये और ये दोनों ब्लू हैं, बट दोनों pyro अलग-अलग क्वालिटी वाले हैं। इसके अंदर से जो बॉक्स निकल, निकलेगा इसमें है बेस्ट, यानी कि मेड इन चाइना ओरिजिनल में जितने भी वेरिएशन आते हैं आज मैं आपको इस वीडियो में सारे वेरिएशंस दिखाऊंगा cold पायरोस के। लेकिन ये सबसे पहले शुरू करूंगा मैं डबल बॉक्स जिसमें प्लेन प्रिंट होता है, जिसमें बेस्ट नहीं लिखा होता, उसकी पूरी जानकारी मैं आपको दूंगा सबसे पहले तो। और जो बेस्ट लिखा है उसका एक स्पेशल वीडियो मैं अलग से बनाऊंगा। तो जैसे ही आप बॉक्स को ओपन करेंगे आपको देखने को मिल जाएंगे एक बॉक्स के अंदर छः cold pyro, जैसे कि आप देखेंगे ये आप देख सकते हैं इसमें ड्यूरेशन 35 सेकेंड लिखी है।
हाइट तीन मीटर, इसका बैक साइड होता है रेड। हमेशा इस चीज़ का ध्यान रखना, बहुत सारे कमेंट आते हैं कि सर pyro लगाना कैसे है, तो दोस्तों जहां रेड है उसको आपको नीचे करना है, मशीन में, चाहे बैटरी में, चाहे वायर में, जिससे भी यूज़ करें, नीचे का हिस्सा रेड होगा, सामने का हिस्सा सिल्वर होगा। इसकी पैकिंग देख सकते हैं, ये मशीन से बना होता है, हैंड मेडेड नहीं होता है, इसलिए ब्लास्ट नहीं होता है। सबसे मेन चीज़ ये होती है इसकी खासियत, ठीक है। ये orignalpyro है, मेड इन चाइना से इंपोर्ट किया हुआ, और इसमें ये सारे कलर्स अवेलेबल होते हैं एक ही बॉक्स के अंदर। तो गाइज़ जैसे कि देख रहे हैं आप, ये 180 पीस का एक कार्टून था। तो अब मैं आपको दिखाऊंगा, ये 120 पीस का कार्टून है। तो चलिए अब जैसे कि मैं आपको दिखा रहा हूँ, इसका जो दूसरा कलर है, यानी कि क्वालिटी सेम है, कलर दूसरा है, तो आप कभी भी कंफ्यूज मत होइएगा। अगर आप परचेस करते हैं हमसे तो मैंने आपको जिसका फ़ोटो डाला है और हम ये भेज रहे हैं, तो गाइज़ क्या होता है, देखिए आप क्वालिटी देखिए, इसके अंदर भी डबल बॉक्स है, दोनों साइड प्लेन है, कुछ भी प्रिंट नहीं है। मतलब क्या होता है कि कंपनी ने इसको मल्टी कलर्स में बनाया है बॉक्सेस को, लेकिन पायरोस की क्वालिटी सेम होगी। तो कंफ्यूज नहीं होना है कि आ, आपको फ़ोटो कौन सी डाली गई थी और माल कौन सा है। तो इसमें मल्टी कलर आएगा, कभी भी एक कलर के बॉक्सेस नहीं मिलेंगे आपको, सारे मल्टी कलर मिक्स होंगे। देख देख सकते हैं, जैसे कि अपन ने ब्लू बॉक्स खोला था, उसके अंदर भी ये छः पीसेस थे, और आप प्रिंट भी देखेंगे सेम प्रिंट होगा। ये देखिए कि इसमें तीन मीटर पैंतीस सेकेंड लिखा हुआ है ना, सेम सारा प्रोडक्ट जितने भी आपको पीछे बैकग्राउंड पे दिख रहे हैं, ये सेम एक ही प्रोडक्ट है। देख लीजिए इसके पीछे की सील और ये सामने सिल्वर फाइल लगी होती है। तो गाइज़ ये इसकी फिनिशिंग क्वालिटी सबसे बेस्ट होती है। और अब मैं आपको दिखाता हूँ कि जैसे आप वायरिंग को खींचते हैं, सबसे बड़ा डाउट है कमेंट्स पे मेरे को आता है, सर इसमें प्लस माइनस होता है क्या? गाइज़ coldpyro की वायरिंग में प्लस माइनस नहीं होता है, ना ही आप कभी जब मशीन में लगाते हैं या वायर में लगाते हैं तो आपको प्लस माइनस नहीं देखना होता है। किसी भी वायर को आप यूज़ कर सकते हैं किसी भी वायर के साथ, ठीक है। आप सबसे पहले ये वायर को ओपन कर लीजिए, दो भागों में थोड़ा सा डिवाइड कर लीजिए, ताकि आप चाहे वायरिंग करेंगे तो थोड़ा डिस्टेंस होना चाहिए, वायरिंग अटैच नहीं होनी चाहिए सेम। देख रहे हैं आप, ये दो वायरिंग है। अब मैं आपको दिखाऊंगा इसके आगे की प्रोसेस की आपको इसको कैसे यूज़ करना है, ठीक है दोस्तों। ये है हमारी ई ज़ीरो एट आठ चैनल मशीन, उसका बॉक्स था, इसका ये रिसीवर है। जैसे हम इसको ओपन करते हैं, इसके अंदर आपको एक सबसे पहले डिस्क्रिप्शंस का एक पेपर मिल जाता है कि इसकी कैपेसिटी कैसी है, इसकी रेंज क्या है, रिमोट कैसे ऑपरेट होता है, सारा डिस्क्रिप्शन आपको इसमें देखने को मिल जाएगा। फिर जैसे ही आप इसका बॉक्स खोलते हैं तो इसके अंदर आपको दो रिमोट मिलेंगे। मैंने पहले ही ओपन करा था इसलिए वो बाहर रखा हुआ था। ये है एक ऑल की बटन और ये है ए बी सी डी, यानी कि ए बी सी डी में क्या रहता है कि एक साथ दो होंगे, ए में ए और बी हो जाएगा, बी में सी और ऐसा कुछ हो जाएगा। मैं इसका वीडियो आपको डाल दूंगा लिंक पे कैसे यूज़ करना है। तो गाइस सबसे मेन चीज़ जो मैं आपको बताना चाह रहा था कि आप सबसे पहले तो इसको सेल डालें इसमें, ठीक है। यहाँ हम डालेंगे अपना ओरिजिनल सेल डालना है दोस्तों। सबसे मेन गलती जो हर आ, नया इवेंट करने वाला करता है, सस्ते के चक्कर में कॉपी सेल ले आते हैं। तो दोस्तों कॉपी सेल लाओगे तो आपका pyro ब्लास्ट नहीं होगा, फिर आप ब्लेम करेंगे। तो गाइस देखें, ये है एवरेडी का ओरिजिनल सेल। आपको ये मार्केट में पच्चीस या तीस रुपये का मिलेगा। हमेशा इसको यूज़ करना है दोस्तों, ठीक है। अब मैं आपको दिखाता हूँ इसको लगाने का तरीका। प्लस माइनस ज़रूर देखिएगा, तब जाकर ये आपका कनेक्ट करेगा। ये है भैया मार्केट में दस या बारह रुपये में मिलने वाला लोकल कॉपी सेल। तो इससे तो आपका ब्लास्ट नहीं होने वाला है, ना pyro, ना बैलून, ना colorsmoke, ना कुछ। तो आपको लगाना है ओरिजिनल सेल, चाहे वो एवरेडी का हो, निप्पो का हो, चाहे कोई सी भी कंपनी का हो, पच्चीस से तीस रुपये वाला सेल लगाना है। लगाने का तरीका ये है जिसमें आपको ध्यान रखना है, प्लस जिस साइड है प्लस, माइनस जिस साइड है माइनस, ठीक है दोस्तों। इस तरीके से फिट हो जाएगा। अब आपको लगाना है इसकी कैप। अब देखिए आप जैसे ही इसको कैप लगाते हैं, कैप में भाई ध्यान रखिएगा क्योंकि ये सबसे पहले घूमने वाली चीज़ यही होती है, तो इसमें टेप लगा दीजिएगा, ठीक है। अब आप यहाँ से स्विच ऑन करिए, आपको ये दोनों बल्ब जलते हुए दिखेंगे अगर सेल डिस्चार्ज नहीं है तो। करिए, ये दोनों बल्ब जल गए, मतलब सेल आपका है चार्ज, ठीक है। जैसे वायरिंग होगी तो ये दोनों लाइटें नहीं, एक लाइट चलेगी। तो मैं अब आपको दिखाऊंगा इसकी वायरिंग करके। ये coldpyro जो हमने पहले ही छीन लिया था, अब देखना है आपको ये जो मिथ है plus minus plus minus, guys plus minus कुछ नहीं होगा, कोई सा भी वायर किसी में भी फिट कर सकते हैं। तो देखिए आपको हम ये कर दिया हमने रेड में, दूसरा वाला कर देते हैं ब्लैक में। जैसे ही हमने कनेक्शन सही किया तो हमारी सिर्फ एक लाइट चलेगी, ठीक है। ये कनेक्शन सही है मतलब एक लाइट चलेगी। अगर कनेक्शन सही नहीं है, अब मैं आपको दिखाता हूँ कनेक्शन को थोड़ा सा ढीला करके। ये हमने थोड़ा सा ढीला कर दिया, आप देखिए दो लाइट चल रही है मतलब आपका कनेक्शन ढीला है, ठीक है। अब जैसे ही हम दोनों वायर को फिट करेंगे सिर्फ एक लाइट चलेगी। तो हम सबसे पहले करेंगे स्विच को ऑफ, अब लगाते हैं हम वायर। तो जैसे ही हमने वायर लगाया, स्विच ऑन करेंगे, आपको एक लाइट दिखेगी इसी तरह।
तो गाइज़ ये हो गया cold pyro का लगाने का सही तरीका। अब हम आपको ऑपरेट करते हैं, करके दिखाते हैं कि किस तरीके से आपको इसको ऑपरेट करना है। मैंने तो ऑफ़ कर दिया क्योंकि मुझे pyro यहाँ पे ऑन नहीं करना है, क्योंकि आप लोगों को जस्ट मैं ऑपरेट करने का तरीका दिखा रहा हूँ। इसके अंदर सेल लगता है, ये है ऑल की बटन। जैसे ही आप ऑल की बटन पुश करेंगे, पहले तो सेल लगा होता है इसके अंदर, ये ब्लिंक होता हुआ दिख रहा होगा आपको। मतलब ये सबसे पहले ये भी चेक करना है कि आपका जो सेल लगा हुआ है रिमोट में वो भी डिस्चार्ज ना हो, तो उसके अंदर आपको सेल को भी चेक करना है। आपने चेक तो कर लिया, अब हम आपको दिखाते हैं वायरिंग सही है, सेल आपका वर्क कर रहा है। जैसे ही आप ऑन करेंगे pyro शॉर्ट हो जाएगा। ठीक है दोस्तों,
तो गाइज़ आई होप ये वीडियो आपको हेल्पफुल होगा। अभी मैंने आपको दिखाया है डबल बॉक्स जिसमें बेस्ट प्रिंट नहीं था। अब मैं आपको दिखाऊंगा नेक्स्ट वीडियो जिसमें बेस्ट प्रिंट होगा, उसकी क्वालिटी के बारे में, पैकिंग के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन दूंगा बी थ्री इवेंट के यूट्यूब चैनल पे। सो गाइज़ अगर आपको 12 चैनल मशीन चाहिए हो, 8 चैनल मशीन चाहिए हो, pyro चाहिए हो, weddingentry से रिलेटेड कोई भी प्रोडक्ट चाहिए हो तो आप मुझे दिए हुए नंबर पर व्हाट्सएप कर सकते हैं। और thank you so much for watching my video.